भारतीय जनता पार्टी के घोषणा पत्र के बारे में पूछे जाने पर भारतीय किसान यूनियन के नेता rakesh tikait ने कहा कि यह पूंजीपतियों का एक गिरोह है जिसने राजनीतिक दल पर कब्जा कर लिया है। उन्होंने कहा कि हमें घोषणा पत्र पर भरोसा नहीं है। 2014 में भी घोषणा पत्र में कहा गया था कि वे स्वामीनाथन समिति की सिफारिश को लागू करेंगे। अब तक 10 साल हो गए हैं और सिफारिशें लागू नहीं की गई हैं। उन्होंने कहा कि भाजपा लोगों को बेवकूफ बनाने की कोशिश कर रही है और पूंजीपतियों के इशारे पर काम कर रही है। उन्होंने कहा कि प्रधानमंत्री 2047 की बात करते हैं, अगर वे अपने मकसद में कामयाब हो गए तो देश का 70% हिस्सा पूंजीपतियों का गिरोह हो जाएगा। जमीन उनका अगला लक्ष्य है। मोदी सरकार ने 2047 तक विकसित भारत की संकल्पना की है। साल 2020-21 के किसान आंदोलन का जिक्र करते हुए टिकैत ने कहा कि भूमि अधिकारों पर भी एक आंदोलन होगा। उन्होंने कहा कि सर्वेक्षण कर लीजिए, जमीन महंगी होती जा रही है, उसी महंगी जमीन को पूंजीपति खरीद लेंगे, जमीन के लिए भी आंदोलन होगा। टिकैत ने आरोप लगाया कि किसानों को अपनी जमीन कॉरपोरेट घरानों को बेचने के लिए मजबूर किया जा रहा है। उन्होंने कहा कि उदाहरण के तौर पर अगर राजमार्ग के पास जमीन है तो वे कृषि भूमि को अवरुद्ध कर देते हैं और दीवारें खड़ी कर देते हैं, फिर वे सस्ती दरों पर जमीन खरीदते हैं। किसान अपनी जमीन खो रहे हैं। आने वाले समय में देश की स्थिति खराब होने जा रही है। उन्होंने कहा कि किसान संगठनों को मजबूत होना होगा। टिकैत ने यह भी कहा कि आज हर राजनीतिक दल किसानों, गरीबों और युवाओं के बारे में बात कर रहा है। BKU नेता ने कहा कि किसान संगठन मजबूत होंगे तो सब कुछ होगा, अगर किसान संगठन कमजोर होंगे तो कुछ नहीं होगा। अब राजनीतिक दल अपने घोषणा पत्र में किसानों का जिक्र करने पर लगे हुए हैं। नेता ट्रैक्टरों पर प्रचार कर रहे हैं। आज हर राजनीतिक नेता गरीबों, किसानों, युवाओं और आदिवासियों के बारे में बात कर रहे हैं, चाहे वे उनके लिए कुछ करें या ना करें, लेकिन वे उनके बारे में बात कर रहे हैं।